नलिन कोहली, केंद्रीय कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद, उन्होंने आज एक लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने कहा शाहीन बाग एक सोच है और इसके पीछे टुकड़े-टुकड़े गैंग है। सर, ये टुकड़े-टुकड़े गैंग कौन है? क्योंकि जब गृह मंत्रालय को याचिका लगा के पूछा गया कि टुकड़े-टुकड़े गैंग कौन है तो वो नहीं बता पाए। आप बता दीजिए आज कौन है।
टुकड़े-टुकड़े गैंग उसी सोच के लोग हैं जो भारत के विभाजन की बात करते हैं, जो कहते हैं अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं। अफजल को तो फांसी करार किया सुप्रीम कोर्ट, भारत के सुप्रीम कोर्ट ने, किसी व्यक्ति ने नहीं। तो क्या सुप्रीम कोर्ट एक कातिलाना संस्था है? दूसरी बात, आज़ादी की जो बात करते हैं, जिन्ना वाली आज़ादी की बात करते हैं। जिन्ना की आज़ादी क्या थी? पाकिस्तान इस्लाम के आधार पर बना, भारत का विभाजन हुआ, दो टुकड़े हुए। जो व्यक्ति वहां शाहीन बाग में जाकर कहते हैं कि भाई कश्मीर को तोड़ा जा सकता है, पांच लाख मुसलमान भाई मुझे चाहिए या लोग चाहिए, जैसे कन्हैया के पांच लाख हो, हम जाएं वहां पर पूर्वोत्तर को तोड़ देंगे, अगर टूटेगा नहीं तो कुछ महीनों के लिए तो तोड़ ही देंगे, ट्रेन बंद हो जाएंगे, सब बंद हो जाएगा। तो ये क्या भारत को मजबूत और सशक्त बनाने की बात है? भारत का संविधान कहीं पर भी इसकी अनुमति नहीं देता कि कोई व्यक्ति इस इच्छा को जताए और उसके प्रति ऐसे कुछ कहे कि भारत का विभाजन हो। जिस जिस संविधान के आधार पर ये लोग कहते हैं कि हमारा अधिकार है और हम अपने अधिकार को जता रहे हैं, वो हमें ये बता दे कि संविधान में कहां लिखा है कि भारत के टुकड़े होने चाहिए। तो ये एक सोच है, जो व्यक्ति इस सोच को कहता है, खुलेआम कहता है, सरेआम कहता है, या किसी संगठन का भाग होकर इसके प्रति कार्य करता है, तो ये व्यक्ति टुकड़े-टुकड़े गैंग का होगा। कोई व्यक्ति आरटीआई में होम मिनिस्ट्री को देगा याचिका, तो उस व्यक्ति को जवाब यही मिलेगा कि ये क्योंकि सर्टिफिकेट थोड़ी ना बांटती है होम मिनिस्ट्री। टुकड़े-टुकड़े गैंग भी एक सोच है। हमने जेएनयू में देखा, शाहीन बाग में देख रहे हैं, देश के अन्य जगहों पर भी ऐसी सोच में इस प्रकार की रैलीज आप लोग उजागर करते हैं मीडिया में, सोशल मीडिया में कई भारतीय नागरिक उसे उजागर करते हैं। ये भाजपा नहीं बना रही है और भाजपा का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन भाजपा एक राष्ट्रवादी दल होते हुए, राष्ट्र की हित में सोचते हुए, हर भारतीय के साथ जो इसकी चिंता करते हैं, इस बात को रख, रखेगी और रखना भी चाहिए।
Arvind Kejriwal कह रहे हैं बीजेपी के नेता खुद क्यों नहीं चले जाते शाहीन बाग, खत्म क्यों नहीं करा देते एक बार जाके?
केजरीवाल जी चले जाए अगर उनको बड़ा शौक है। केजरीवाल जी तो हमेशा एडवाइस ही देते रहते हैं।
आप मुझे बताइए, वो क्यों हमें बता रहे हैं हमें जाना चाहिए और नहीं जाना चाहिए? भाई वो जाए, स्वतंत्र व्यक्ति है। और इस सोच के बारे में वो तो कहते नहीं है, उनकी सरकार ने कहीं पर कभी भी परमिशन दी प्रोसिक्यूशन को कि जब कन्हैया कुमार और इन सब व्यक्तियों पे भारत के टुकड़े-टुकड़े हो ऐसे नारे लगा रहे थे, अफजल हम शर्मिंदा है तेरे कातिल जिंदा हैं नारा लगा रहे थे, तो उनको परमिशन देने में क्यों इतना समय लगा? इसका जवाब तो उनको देना पड़ेगा, उनकी सरकार को देना पड़ेगा, क्योंकि वकील तो उन्होंने अपॉइंट किया। तो आप भी ये बात देखिए, अद्भुत स्थिति, संविधान की शपथ खाने वाले व्यक्ति और सरकार, संविधान के विरुद्ध जाने वाले लोग जो संविधान में कहीं नहीं लिखा है कि भारत के टुकड़े हो, उसकी आशा जताने वाले लोग के ऊपर में कार्रवाई चाहते नहीं है। हाथ क्यों उनके पिघल जाते हैं? सिग्नेचर करने से क्यों घबराते हैं? कौन सी वोट बैंक की ये राजनीति है जिससे उन्हें लगता है कि हमें नहीं करना चाहिए? कौन सा ऐसा भारतीय, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, बौद्ध हो, ईसाई हो, किसी धर्म का हो, किसी भी स्थान का हो, हर भारतीय जो भारत में विश्वास करता है, संविधान में विश्वास करता है, वो कैसे कह सकता है कि आप हमारे देश का विभाजन करिए, हमें बड़ी खुशी होगी, जिन्ना वाली आजादी हमें मिलनी चाहिए, हमारे देश के और भाग होने चाहिए? इसका जवाब तो केजरीवाल जी और उनकी पार्टी को देना पड़ेगा।